नमस्कार किसान भाइयों, स्वागत है आपका अपने चैनल TractorTAK पर। हम आपके लिए लेकर आए इक्यावन जीरो पाँच four by five John Deere engine का फुल रिव्यू। आप ये देख रहे हैं, हम यहाँ खेत पर आए हुए हैं इंजन का रिव्यू जानने के लिए। अगर वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को subscribe नहीं किया है तो चैनल को subscribe कर दें। तो आइए जानते हैं John Deere की क्वालिटी जो इसे और ट्रैक्टरों से अलग बनाती है। John Deere की टेक्नोलॉजी काफ़ी हाई है। तो हम आपको बताएंगे क्वालिटीज़ John Deere की। तो सबसे पहले आप ये देख रहे हैं John Deere, पीछे से हम आपको दिखा देते हैं इसकी टंकी पीछे क्या होती है और इसमें क्या क्वालिटी होती है, सब बताएंगे हम आपको। सबसे पहले हम आपको बताएंगे इसका साइलेंसर का मुंह आगे रहता है ताकि ड्राइवर को धुआं ना लगे। इसकी एक क्वालिटी है। इसके अंदर एक पिस्टन कूलिंग स्प्रिंग जैक रहता है। जैसे ही ट्रैक्टर चालू होता है ये जैक पिस्टन पर फुब्बारा मारता रहता है, जिससे इंजन गर्म नहीं होता है और ट्रैक्टर 24 घंटे चलाने के बाद भी गर्म नहीं होता है। और आप इसका बोर 25 से 30 साल तक दबा कर चलाइए, इसका बोर नहीं होगा, ये कंपनी का दावा है। 25 से 30 साल तक अगर आप इसे सही तरीके से चलाते हैं, टाइम पर इसकी सर्विस कराते हैं, मेंटेनेंस कराते हैं, तो आपको 25 से 30 साल तक इसका बोर नहीं कराना है। और इसमें नो लीकिंग की सबसे बड़ी सुविधा है। और ट्रैक्टरों में पैकिंग रहती है जिसके कारण लीकिंग हो जाती है, इसमें नो पैकिंग नो लीकिंग, बिल्कुल शानदार तरीके से। और इसमें सिर्फ दो ही जगह ऑयल डलता है, एक इंजन में और एक गियर बक्से में, और कहीं ऑयल नहीं डालना है आपको दो जगह के अलावा। पैंतालीस एच पी से अगर छोटा ट्रैक्टर है आपके पास तो साढ़े छः लीटर इंजन में डलता है और पैंतीस लीटर गियर बक्से में। अगर पैंतालीस एच पी से बड़ा ट्रैक्टर है तो साढ़े आठ लीटर और गियर बक्से में सैंतीस litre. Power steering gear oil से ही चलती है, इसके लिए आपको कहीं और डालने की ज़रूरत नहीं है। गियर बक्से के ऑयल से ही पावर स्टीयरिंग चलेगी। डीजल टंकी ड्राइवर के पीछे होती है प्लास्टिक की, क्योंकि वहाँ पर इंजन की गर्मी नहीं जाती है और जिससे फ्यूल पंप ख़राब नहीं होता है। और ट्रैक्टरों में डीजल टंकी आगे रहती है जिससे जल्दी फ्यूल पंप ख़राब हो जाता है उन ट्रैक्टरों का। John Deere का पंप इसी कारण से और ट्रैक्टरों से अच्छा चलता है। ऐसी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को subscribe और लाइक करें। धन्यवाद।